Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग सॉल्व करेंगे worksheet वन के क्वेश्चन को और ये है chapter eleven understanding quadrilaterals. Okay, तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है देखिए, कह रहा है find the sum of interior angles of hexagon A B C D E F by dividing it into triangles. Okay, question क्या हम समझ लें, ये जो अपना हेक्सागोन दिया हुआ है A B C D E F, hexagon means क्या हुआ ना, हेक्सागोन मीन्स हो गया वैसा क्लोज फिगर जिसमें सिक्स साइड्स हो। तो आप काउंट कर सकते हैं one two three four five six, total six sides हैं यहाँ पे। ओके, इसलिए इसको क्या नाम दिया गया, हेक्सागोन। और क्या करना है हम लोग को, फाइंड करना है sum of interior angles. Interior angles कहने का मतलब हुआ कि ये जो एंगल्स बन रहे हैं अंदर, है ना, ये फिगर जो आप देख रहे हैं हेक्सागोन, इसके अंदर जो ये एंगल बन रहा है इसको हम कहते हैं इंटीरियर एंगल्स। ओके, तो इसमें कितने इंटीरियर एंगल्स हैं आप देख लीजिए, टोटल सिक्स होंगे, काउंट कर सकते हैं one two three four five six. Okay, ये आप लर्न करेंगे, जितने साइड्स होते हैं ना उतना ही उसमें एंगल्स भी होता है किसी भी फिगर में। तो यहाँ पे सिक्स एंगल्स आपको देखने को मिल रहे हैं और ये सारे एंगल्स का सम कितना होगा, अगर ऐड कर दिया जाए तो कितना आएगा, ये हम लोगों से कहा गया है। तो यहाँ पे हम लोग को क्या कहा गया है, डिवाइडिंग it into triangles, है ना, हम इसको ट्राइंगल्स में डिवाइड कर देंगे। तो आइए हम कर लें। तो हम लोग ना यहाँ पे ट्राइंगल्स में डिवाइड करते हैं, तो देखिए हमको कितना ट्राइंगल्स यहाँ पे मिल जाएगा, ये हम कर लें। तो यहाँ हम पहले इसको मैच करते हैं ए से सी की ओर, तो ये एक ट्राइंगल हमको मिल गया। दूसरा ट्राइंगल हमको यहाँ से मिल जाएगा ए सो ए ए टू डी, है ना, इसको आप मैच कीजिए, देखिए आपको ये दूसरा ट्राइंगल मिल गया। और आप क्या कीजिए फिर ये डी और एफ को आप मैच कीजिए, तो फिर आपको एक और ट्राइंगल मिल जाएगा। तो टोटल कितने ट्राइंगल्स हो गए बताइए, वन टू थ्री फोर, है ना। तो यहाँ पे टोटल फोर ट्राइंगल्स हो गए। तो हम क्या जानते हैं, एंगल सम प्रॉपर्टी क्या कहता है, ट्राइंगल्स के जो एंगल्स हैं उसका सम कितना होता है, हम लोग सब जानते हैं, वो है 180 डिग्री। ओके, ये हम लोग सब जानते हैं कि ट्राइंगल्स, जो एक ट्राइंगल है उसमें जितने भी एंगल्स हैं, थ्री एंगल्स होते हैं, उसका सम करते हैं तो कितना आता है, 180 डिग्री। ये क्या है ना, अपना एंगल सम प्रॉपर्टी है। तो यहाँ पे कितने ट्राइंगल्स हैं, टोटल फोर ट्राइंगल्स हैं, तो आप फोर से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, हाँ ना, तो आपको क्या मिल जाएगा, 720। ओके, तो 720 डिग्री हो गया इसका क्या, इंटीरियर एंगल का सम। तो बहुत ही ईजिली हम लोग सॉल्व कर लिए। ओके, आइए हम इसको लिखेंगे यहाँ पर।
तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे we know that, है ना, हम लोग जान रहे हैं sum of angles of a triangle is 180 degree. Okay, अब हियर यहाँ हम बात कर लें, ये जो अपना दिया हुआ हेक्सागोन, इसमें कितने ट्रायंगल्स हैं, 4। तो हम लोग क्या लिखेंगे, here total number of triangles equal to 4। Okay, therefore sum of interior angles of hexagon A B C D F, okay, is equal to कितना हो गया, 180 into 4, that is 120 degree. तो ये अपना हो गया आंसर। अब ना इसी क्वेश्चन को हम चाहे तो दूसरे ढंग से भी बना सकते हैं। उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा ना, एक एक करके सारे वो लेंथ, वो थोड़ा लेंदी प्रोसेस हो जाएगा। हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हम जितने भी एंगल्स यहाँ पे देख पा रहे हैं ना, सभी को नाम दे सकते हैं। ओके, अलग-अलग नाम हम दे देते हैं, ये देखिए। और नेमिंग करने के बाद हम एक एक करके आ, सारे ट्रायंगल्स के जो एंगल्स हैं उसको हम सम के फॉर्म में लिखेंगे। ओके, और फिर हम उसको फिर से ऐड करेंगे तो वो मेरा आंसर आएगा। तो मैं समझता हूँ कि ये बेस्ट तरीका आपका शॉर्ट हो गया है ना, आप इस तरह से सॉल्व कर लीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड हम लोग देख लें यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर सेकंड सेम होगा अपना फर्स्ट के ही जैसा है। ओके, आ, कहता है find the sum of interior angles of a polygon of given number of sides by using formula. ये फॉर्मूला हमको यूज करना है। ओके, और यहाँ पे एन क्या है ना, तो नंबर ऑफ साइड्स। ओके, तो यहाँ देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में हम लोग क्या किए ना, आ, हेक्सा, हेक्सागोन है, इसका हम लोग इंटीरियर एंगल का सम निकाले। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेकेंड में भी सेम ही है, यहाँ पे दिया हुआ है ट्वेल्व साइड है, ऐसा क्लोज फिगर है जिसमें कितने साइड्स हैं, ट्वेल्व साइड्स हैं। ओके, तो हम लोग यहाँ सिंपल सा फॉर्मूला यूज कर लेंगे। ओके, और क्या हम लोग लिखेंगे, sum of interior angles equal to N minus two into one hundred and eighty degree. तो यहाँ पे देखिए हमारे पास एन का वैल्यू कितना दिया फर्स्ट में, ट्वेल्व साइड्स हैं। ओके, तो हम यहाँ पे ट्वेल्व पुट कर लेंगे और minus two into one hundred and eighty. तो आप बताइए क्या मिल जाएगा हम लोग को, ये हमको मिल जाएगा यहाँ पे टेन, टेन क्यों, ट्वेल्व माइनस टू टेन और into one hundred and eighty degree. अब क्या आएगा आप बता दीजिए, ये हमको मिल जाएगा वन एट डबल जीरो यानी one thousand and eight hundred degree. Okay, तो ये हम लोग जान लें कि जितने साइड्स होंगे, अगर कोई पॉलीगन में एन साइड है तो उसको हम कितने ट्रायंगल्स में डिवाइड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे कितने साइड्स थे, सिक्स साइड्स थे। तो जब सिक्स साइड हैं तो यहाँ पे हम उसको फोर ट्रायंगल्स में डिवाइड कर पा रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई पॉलीगन में एन साइड है, ध्यान से सुनिएगा, है ना, अगर किसी पॉलीगन में कितने साइड्स हैं, एन साइड्स हैं, तो उसको हम कितने ट्रायंगल में डिवाइड कर सकते हैं, N minus two side, N minus two triangles में डिवाइड कर सकते हैं। ये आप लर्न रखेंगे। ओके, अगर किसी पॉलीगन में एन साइड्स हैं तो उसको हम कितने ट्रायंगल्स में डिवाइड कर सकते हैं, एन माइनस टू ट्रायंगल्स में डिवाइड कर सकते हैं।
अब आप जानते हैं कि एक ट्रायंगल के जितने भी एंगल्स हैं उसका सम कितना होता है? 180 डिग्री। ओके, तो अगर एन साइड्स है किसी पॉलीगन में, अगर एन साइड्स है तो उसको हम कितने ट्रायंगल्स डिवाइड कर लिए? एन माइनस टू। तो इतने ट्रायंगल्स हो गए और एक ट्रायंगल का वैल्यू होता है, सम ऑफ एंगल्स होता है 180 डिग्री। तो आप मल्टीप्लाई कर दिए तो उसका टोटल सम निकल जाएगा। ओके, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पे किया हुआ है। तो अभी यहाँ पे सेम फॉर्मूला यूज हो रहा है। ओके, आइए हम इसको कर लेंगे और इसको भी कर सकते हैं। तो सेम बहुत ही ईजी है, हम लोग कर लेते हैं। तो सेकेंड क्वेश्चन में हम लोग सेम लिखेंगे, sum of interior angles equal to n minus two into one hundred and eighty degree. तो एन का वैल्यू हम लोग यहाँ कितना रख दिए? नाइन। क्यों? चूँकि नाइन साइड्स दिए हुए हैं तो नाइन माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा? सेवन। और seven into one hundred and eighty ये क्या हो गया? One thousand two hundred and sixty degree. Okay, third भी सेम होगा हमारे पास, sum of interior angles equal to n minus two into one hundred and eighty degree. Okay, और ये फॉर्मूला कैसे आया तो हम लोग यहाँ समझ लिए अभी, है ना। अब देखिए एन का जगह कितना रख दिए? Twenty two. Okay, twenty two minus two that is twenty, और ट्वेंटी को हम लोग वन हंड्रेड एंड एट्टी से मल्टीप्लाई कर लिए तो क्या आ गया? Three thousand six hundred degree. Okay, अब थर्ड क्वेश्चन की हम बात करेंगे। कहता है find the measure of each angle of a regular octagon. Okay, तो ऑक्टागोन का मीन्स क्या हो रहा है ना, जिसमें एट साइड्स होते हैं उसको हम क्या कहते हैं? ऑक्टागोन। तो ऑक्टागोन ये कैसा है? रेगुलर है। रेगुलर ऑक्टागोन कहने का मतलब हो गया कि जितने भी साइड्स हैं वो सब के सब इक्वल है। ओके, मैं यहाँ पे अभी फिगर बनाता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। तो ये देखिए मैं फिगर बना लिया हूँ। ओके, ये आप जो देख रहे हैं मेरा कैसा फिगर है ना, रेगुलर रेगुलर ऑक्टागोन है। इसमें देखिए एट साइड्स हैं, है ना। तो यहाँ पे हम नेमिंग कर सकते हैं A B C D E F और जी एच। ओके, टोटल कितने साइड्स हैं? एट साइड्स हैं, और जितने भी साइड्स हैं सब के सब आपस में क्या ना इक्वल है, इसलिए इसको हम क्या कहेंगे ना, रेगुलर ऑक्टागोन कहेंगे। अब इसका जो एंगल है वो सारा का सारा एंगल, इंटीरियर एंगल भी इक्वल होगा। ओके, तो हमको क्या कहा गया है कि इंटीरियर एंगल का वैल्यू क्या है, ये कितना डिग्री का मेजर होगा, ये हम लोग से पूछा गया है। ओके, तो हम कैसे निकालेंगे, तो फॉर्मूला है। फॉर्मूला क्या है देखिए, पहले अभी हमने क्या फॉर्मूला यूज किया, सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स, यही ना हमने यूज किया। और सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स क्या था, n minus two into one hundred eighty degree. Okay, ये क्या था, sum of interior angles of a polygon. तो यहाँ पे चूँकि रेगुलर पॉलीगॉन है, हमको यहाँ पे क्या करना है, जितने भी इंटीरियर एंगल्स होंगे सब के सब इक्वल होंगे। ओके, तो हमको एक एंगल का वैल्यू चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे ना, इसको डिवाइड कर लेंगे, जितने साइड्स होंगे उससे हम डिवाइड कर लेंगे। तो एन साइड मान के चलता हूँ, ये जनरल फॉर्मूला बन जाएगा। ओके, जहाँ पे एन क्या होता है, नंबर ऑफ साइड्स होता है। तो यहाँ हम किसकी बात कर रहे हैं, ऑक्टागोन की बात कर रहे हैं। तो हमारे पास क्या रिजल्ट आएगा आप देखिए, एन का वैल्यू हम लोग क्या यहाँ पुट करेंगे, एट पुट कर लेते हैं। ओके, तो एट माइनस टू हो गया और ये हो गया one hundred and eighty degree divide by N का वैल्यू क्या है, एन का वैल्यू एट है। ओके, देखिए क्या मिलेगा हमको, यहाँ पे हमको मिल जाता है eight minus two that is six, और ये रहेगा one hundred and eighty degree divide by eight. Okay, आप डिवाइड कीजिए, आप बताइए क्या आपको मिलेगा। तो आप टू से कैंसिल आउट कीजिए, यहाँ पे थ्री टाइम्स में जाएगा और यहाँ पे फोर टाइम्स में जाएगा। ओके, अब ये डिवाइड नहीं होगा, आप इधर से डिवाइड कीजिए, तो फोर से आप डिवाइड कीजिए तो फोर फोर जा क्या आएगा आपको, फोर फोर जा यहाँ पे मिलेगा आपको सिक्सटीन, बच जाएगा आपके पास टू, तो ट्वेंटी होगा। फोर फाइव जा क्या हो गया, फोर फाइव जा हो गया ट्वेंटी। ओके, तो ये हो गया फोर्टी फाइव डिग्री। आप इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, that is three into forty five degree, क्या वैल्यू आ जाएगा, ये हमको मिल जाता है one hundred and thirty five degree. Okay, तो ये प्रत्येक एंगल कितना हो गया, वन हंड्रेड थर्टी फाइव डिग्री का, वन हंड्रेड थर्टी फाइव डिग्री का, सारे के सारे एंगल्स इक्वल होंगे वन हंड्रेड थर्टी फाइव डिग्री का। और अगर इसको हम ऐड करेंगे तो हमको सारा इंटीरियर एंगल का सम मिल जाएगा। तो अभी आप क्या लर्न रखेंगे, आपको लर्न रखना है कि किसी भी, आ, जो पॉलीगॉन होगा, रेगुलर पॉलीगॉन होगा, और उसका अगर आपको इंटीरियर एंगल निकालना है तो पहले आप देखिए कितने साइड्स हैं उसमें। ओके, तो आप फार्मूला क्या यूज करेंगे, N minus two into one hundred and eighty divide by N. ये हो गया each angle of a regular polygon. Okay, ये जनरल फार्मूला है, जितना आपका रहेगा उतना आप एन के जगह पुट करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। ओके, अब क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करेंगे, कहता है four angles of a pentagon, है ना, ये पेंटागोन है और इसके फोर एंगल्स दिए हुए hundred, one seventy five, eighty five and seventy five. अब कहता है find the fifth angle. Okay, पांचवा एंगल क्या होगा, चूंकि पेंटागोन है तो इसमें फाइव साइड्स होंगे और फाइव एंगल्स भी होंगे। मैं यहाँ पे फिगर बना लूँ, है ना, समझ में आ जाएगा हम लोगों को अच्छे से। तो यहाँ पे मैंने फिगर बना लिया है, A B C D E मैंने इसका नाम दे दिया है। ओके, और ए इक्वल टू कितना लिया है, hundred degree, B equal to one hundred and seventy five degree, C equal to eighty five degree और D equal to seventy five degree. Okay, और हम यहाँ क्या लिखेंगे, let A B C D is a pentagon. Okay, ये पेंटागोन है, इसमें फाइव साइड्स है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपको रेगुलर पेंटागोन बनाना ही है, क्योंकि रेगुलर पेंटागोन है भी नहीं, है ना, क्योंकि सारे एंगल्स अलग अलग हैं, तो आप केवल फाइव साइड आपको बना लेते हैं। ओके, तो बना लिए। आप देखिए हम लोग यहाँ लिखेंगे and A equal to hundred degree, B equal to one hundred seventy five. Okay, ये लिख दिए। अब हमको ये जो थर्ड लास्ट एंगल है वो क्या है, हमारे पास अननोन है, पता नहीं है, इसके बारे में पूछा गया है। तो हम कैसे सॉल्व करेंगे, हम लोग लिखेंगे now sum of interior angles. तो आप बताइए इंटीरियर एंगल्स का सम क्या होता है, तो हम लोग जानते हैं ना इंटीरियर एंगल्स का सम होता है N minus two into one hundred eighty degree, okay. और आप देखिए यहाँ पे जो इंटीरियर एंगल्स हैं वो हमको पता है, केवल एक पता नहीं है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं angle A plus angle B plus angle C plus angle D plus angle E, okay, यही होगा सारा हमारा। और यहाँ पे फॉर्मूला हमारे पास क्या है, N minus two into one eighty degree. तो एन के जगह हम लोग क्या पुट करेंगे यहाँ पे फाइव, क्यों, चूँकि फाइव साइड से, और यहाँ पे रहेगा हमारे पास वन हंड्रेड एंड एटी डिग्री। चलिए सारे वैल्यू को हम लोग पुट कर लें यहाँ पे। तो ये कितना है हमारे पास एट हंड्रेड डिग्री, ये कितना है one hundred and seventy five degree, और ये एटी फाइव डिग्री, और डी कितना है सेवेंटी फाइव डिग्री। और एंगल ये तो पता नहीं है, हम लोग को निकालना है तो उसको आप छोड़ दीजिए, ओके। अब यहाँ पे फोर फाइव माइनस टू क्या हो जाएगा थ्री, और ये हो गया वन एटी डिग्री, ओके। चलिए नेक्स्ट स्टेप हम लोग देखेंगे। ये सभी को हम सम कर लेते हैं, जितने भी यहाँ पर हैं, है ना, सभी को हम ऐड कर लेते हैं। तो ऐड करने के बाद क्या आता है वो हम यहाँ पे लिखते हैं, ओके। तो ये हमको सम करके कितना आ गया, ये हमको आ जाता है four hundred and thirty five degree. और राइट साइड हमारे पास क्या है, इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो क्या आ जाएगा four hundred and, five hundred and forty degree, okay. चलिए अब हमको क्या मिल जाएगा यहाँ से, हमको मिल जाएगा एंगल ई का वैल्यू। हम क्या करेंगे ना, फोर हंड्रेड थर्टी फाइव को राइट साइड लेके जाएंगे, तो इधर राइट साइड पहले से है फाइव हंड्रेड एंड फोर्टी डिग्री, इसमें हम माइनस कर लेते हैं फोर हंड्रेड एंड थर्टी फाइव degree. क्या मिलेगा हमको, हमको यहाँ पे मिल जाता है one hundred and five degree, okay. तो इस तरह से हमको यहाँ पे फिफ्थ एंगल मिल गया, है ना। ये जो अपना पेंटागोन था उसका फिफ्थ एंगल हमको मिल जाता है, और वो है हमारे पास वन हंड्रेड एंड फाइव डिग्री। तो ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, लास्ट इसको हम देख लेते हैं, ओके। ये कहता है find the measure of x in the given figure. तो ये अपना दिया हुआ फिगर आप देखिए ध्यान से, यहाँ पे एक्स है, ओके, और हमको क्या करना है, इसका वैल्यू निकालना है। तो ये सब के सब क्या है ना, एक्सटीरियर एंगल्स हैं, है ना। ये जो भी आप एंगल्स देख रहे हैं ये क्या है हमारे एक्सटीरियर एंगल्स हैं। और ये कैसा फिगर है, तो one two three four five, यानी कि ये पेंटागोन है, ओके। और इसके एक्सटीरियर एंगल्स के वैल्यू हमको दे दिए हैं, लेकिन यहाँ पे जो एक एंगल है एक्सटीरियर ये हमको नहीं दिया हुआ है, ये एक्स हमको निकालना है। तो हम लोग क्या जानते हैं ना, एक्सटीरियर एंगल्स का सम थ्री, आ, कितना होता है, three hundred and sixty degree, okay. तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, तो अभी हम लोग यहाँ लिखेंगे we have sum of exterior angles equal to three hundred and sixty degree. ये आप लर्न रखेंगे कि कोई भी पॉलीगॉन हो उसका जो एक्सटीरियर एंगल होता है सम वो सेम होता है, चाहे वो आपका फोर्थ साइड हो, फिफ्थ साइड हो, सिक्स्थ साइड हो, जितने भी साइड्स हैं, है ना, वो आपका पेंटागोन हो, हेक्सागोन हो, हेप्टागोन हो, उसका जो एक्सटीरियर एंगल का सम होगा वो सेम होगा हर केस में। वो कितना आता है 360, हम लोग लर्न रखेंगे। तो इसलिए लिखा है sum of exterior angles equal to 360 degree. अब हमारे पास जितने भी एक्सटीरियर एंगल हैं इसको हमने यहाँ क्या किया, सम कर लिया और ये किसके इक्वल कर लिया हम लोगों ने, 360 डिग्री के। अब देखिए हमको यहाँ पे क्या मिल जाता है, हम इसको अगर ऐड कर लेते हैं तो यहाँ पे हमको मिलता है 250 डिग्री, ओके। और ये किसके इक्वल हो जाएगा, 360 डिग्री का। अब यहाँ से हमको x का वैल्यू मिल जाएगा 360, हम 250 को राइट साइड ले जाते हैं, ओके। अब यहाँ पे हम माइनस कर लेते हैं तो हमको क्या मिल जाएगा, x का वैल्यू यहाँ पे माइनस करने से हमको मिल जाता है 110 डिग्री, ओके। ये हो गया आंसर, ओके। तो यहाँ पे हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं worksheet 1 के सारे क्वेश्चंस को। So I hope this video lesson is helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.